रामलाल जाट से बात की थी जो आप कैबिनेट में शामिल होने वाले हैं पहले भी मंत्री रह चुके हैं और कदावर जाट नेता माने जाते हैं। क्या कुछ ये बात चीत रही आपको सुनाते हैं। जब से हमारे नाम चल रहा था। सीनेटी के इसाब से या और कोई सोर्सेज थे तो चैनल में जब आया देखा तो मैं खुद भी अच्छम भी तुआ था कि मैं तो कहीं से सूचना ही नहीं है और ये नाम के से आया। उस चीज जब केवल खबर ही थी तो सही साबित हुई। ज दन्यवाद दूँगा। साथ ही रही के मैं ज़्यादा इस में क्या कहूँ जब आला कामान ने विश्वास किया है मुक्यमंतिय सोग एलो जी की किरपा से जो मेरा खोया हुआ पहले का जो चीजें थी वो मुझे वापिस मिली जो मुझे बहुत ज़्यादा परसंता है मेरे कारिकर्तों मेरे मेरे विदान सबार मेरे जिल्ले में जो मेरे फोलोवर है उनमत है इस चीज़ का सम्मान मुक्यमंतिय जी ने किया है मैं निसीत रूप से पार्टी के एजेंडे के आधार पर पूरा काम करूँगा रिमंदर से काम करूँगा पहले भी आप मंत्री रहे चुक हैं उस तरह काफी अनुभव रहा है आपको मंत्री पर संबालने का भी आपने वन महकमा जैसा संबाला आप देधी वी संचालिक मंडल में आप द्यक्ष रहे बिलवडा आपके जिले की प्रयात्मिक्ताओं को लेकर करके और अगर किस तरह महकमा ऐसा हो सकता है जिसको रामलाल जाट को मिले और उसको बहुत अच्छी तरह से वागी लेके जाएगे यह तो देखो मुख्यमंति जी का विशेशा दिकार होता इसमें मैं कुछ नहीं कहूंगा भिलवडा जिले में जो समशे हैं वो इसी दूसरे जिलों में है समशे हैं सब जगे बरकरार है फिर मैं यह कहूँगा कि भिलोडा जिले में बहुत ज़्यादा कुछ जब जब ऐसो गेलो जी मुख्यमंतिर रहे हैं तब तब काम हुआ है इन सब चीज़ों को मैं डेरी के माधियम से भी आजिले में लगबग 35-40 करोड रुपे पर मंथ किसानों को वित्रित किया जाता है हर माईने 15-18 करोड रुपे कभी 20 करोड रुपे ओसतन 17 करोड रुपे पर 15 दिन के सब्ते में गाउं में दिये जाते हैं तो इससे बड़ी कोई संस्ता नहीं है लगबग पौने 700 करोड का टरना रुपे लगातार में 23-24 साल हो गए जिसमें मैं डेरी कॉपरेटिव मिल की उनन भिलवड़ा में हूँ राज्य में ही नहीं वो देश में एक नंबर पर है तो काम का अनुभव वो है इसके साथ ही वहां की बेरोजगारी है जो नई यूवा पीडी है उनको रोजगार मिले उस रोजगार से जोडने का काम हमने किया है आद मात्मा गंदी रोजगार गारेंटी योजना जिसी यो जाती है जिसमें राजी सरकार काफी कुछ दे रही है तो वो ग्रोथ हो तो लोगों को बेरोजगारों को रोजगार प्रशनसकों को समर्दों को क्या कहना चाहेंगे मैं उन सब को धन्यवा दूँगा उन्होंने सबसे पहले मेरे मांडल विदान सभा की जन्ता को जिन्होंने मुझे जीताया और मेरे परसंसक जो बार भी हैं उन लोगोंने आके मेरे मदद की अज मांडल विदान सभा से जीतने की वजे से ही मुझे ये पद मिला तो उन सब को मैं धन्यवाद दूँगा और उनके जो काम एजेंडा है मैंने कह रखा है उन सब को मैं इस कारेकाल में पूरा करूँगा यही मैं सब को कहूँगा बगवान से प्रातना करता हूँ वालिक से दुआ करता हूँ उन सब की लंबी उमरों स्वास्ते सहीरे रसोगेलो जी और आला कमान सोनिया गांदी जी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद हूँगा उन्होंने मेरे पे विश्वास जता है बहुत बदाए एक बार आपको दुबारा से तो आप नामलाल जाट आप पूर में मंतरी रह चुकों और आपने कहा कि जो भी मुख्य मंतरी अशोग गयलो तो पार्टी आला कमान ने उनको जिम्मेदारी दिये निश्वत तोर पर उसको पूर्ण निश्टा और पूर्ण टाकत के साथ उसको निभाएंगे कैमरा परसन विजए के साथ निर्बलती वारी फरस्ट इंजिया निउज जापूर